हाँ दोस्तों नमस्कार मैं डॉक्टर एमके मिस्रा आप लोगों को श्वागत करता हूँ वंदन करता हूँ दोस्तों और दोस्तों आज हम आपके शामने एक नए एवियन पेशेंट के साथ उपस्थित हुए हैं जो कि यूपी के शाह जहां पूर डिस्टिक से हैं और इनका बहुत परिशान थे लेकिन सही से परहेश करके लबबग दो महिने के आसपास इन्होंने मेडिसिन लिया है और इनको बहुत अच्छा रिलीव मिला और मान के आप चलें कि यह अपना सारा डेली रूटीन वाला कारिय अब करना चालू कर चुके हैं और इनको बहुत बढ़ पेशेंट की क्या मेंटल्टी होती है वह बिलकुल मानसी कवस्था से बिलकुल तनाव ग्रस्त रहता है और हला कि बहुत बहुत बढ़ाई हो हमारे शानु जी को प्रभू उनको और खुश रखे जहां भी रहें स्वस्त रहें और मस्त रहें आप वीडियो देखें और नि बहुत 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 अबदा है और मस्त रहें लाएंगा है तो भी जाओ चल्च बहुत रहें जादा है और रहें जाओ जादान। एपीरोबा एक झाल बचलने में दर्द होता था लेटने बैटने में यहां बैक साइड में दर्द होता था बाइड लेता हैं गया दर्द होता हैं आगे दर्द होता था दर्द होता था है कि दो बहुत हरा मा, पहले बहुत दिखकत होती थी से माह माम जाए लगका हमाँ अए ए्य हाँ दोस्तों जैसा कि आप लोग वीडियो में देखे होंगे कि हमारे शानुजी काफी अच्छे हो गए हैं और दोस्तों आप एवियन जैसी घातक बीमारी बहुत बड़ी समस्या होती है और इतना आसान नहीं होता इसमें लगता है आपके कूले काफी कोलैप्स हो जाते हैं पूरा काल्टिलेस गर जाता है और मान के आप चलना की थोड़ा ताइम तो लगता है लेकिन सभी लोग ठीक होते हैं और इस स्मर्ज में टाइम तो देना ही पड़ता है और मैंने आप लोगों से बार-बार कहा है कि थर्ड स्टेज तक के लोग लबग 6-8 महने के आसपास लगभग ठीक हो जाते हैं लेकिन जो सही से परहेस करते हैं और सही से मेडिसिन लेते हैं और दोस्तों परहेस की बहुत बड़ी कीमत होती है और मान के आप चले की हाला कि हमारे यहां बहुत सारी लोग अच्छे हैं और सभी लोग अपना डेली रूटीन का कारे करते हैं जो बिशारे बिस्तर में थे आज वो सारा काम कर रहे हैं उनकी फेन खतम है लिमपिन खतम है और पूरा दिन वो लोग काम करते हूं और दोस्तों मैं सिर्फ आप fibers यहीं चाहूंगा कि आप लोग इस बीमारी से जलुद से चुट कारा पाएं प्रबू आप लोगों को जल्दी से ठीक कर दें सभी लोगसस्त रहें और में रही बात दोस्तों तो रिकवरी होती है टाइम लगता है और जो इस समस्या के लिए हलका साथ टाइम देगा वही ठीक हो सकता है दोस्तों क्योंकि देखो दोस्तों पेन किलर खाने से दर्द की मेडिसिन खाने से आपका दर्द तो कम हो सकता है लेकिन मर्ज कभी ठीक नहीं हो सकता उसके लिए आ चलना है मानके चलना उनको इसमें होती है और बागी इसंटों बहुत सारे ऑच्छे दूस्तों और रहे हफोटे में आप आगे अगे अब आऩर झाए बुर्प्रोग झीवन ह leveling दोस्तों अगर आप लोग स्वस्थ हैं ना प्रभू ने आपका ऐसे ही बहुत सारा पैसा बचा दिया इसलिए आप लोग हेल्थ को बनाए रखें और आप लोग स्वस्थ रहें और मस्त रहें दोस्तों